भिंड जिले में एक चौंकाने वाला मामला सामने आया है। यहां एक पटवारी पर आरोप लगा है कि उन्होंने ओला पीड़ित किसानों के पैसे तहसील कर्मचारियों के साथ मिली भगत कर आहरण कर लिए। देखिए ये खास रिपोर्ट। दरअसल यह पूरा मामला भिंड जिले के गोहद तहसील के तुंकेड़ा पंचायत पर पदस्थ एक पटवारी का है, जिन्होंने अपने हलके के गांव झावलपुरा में ओला पीड़ित किसानों के पैसे तहसील कर्मचारियों की मिलीभगत से फर्जी खातों में डलवाकर उनका आहरण भी कर लिया, जबकि किसान साल भर बीत जाने के बाद भी मुआवजा राशि आने का इंतजार कर रहे हैं। उन्हें इस बात की जानकारी तक नहीं है कि उनके नाम से मंजूर हुई राशि का आहरण हो चुका है। किसान राजेश सिंह तोमर का कहना है कि मुआवजा राशि नहीं मिली है, पटवारी घर बैठे ही सर्वे कर ले जाते हैं।
है क्या?
नहीं कतई नहीं मिले ना उन्नीस में बीस में एक भी पैसा नहीं मिला है हमारे को।
अच्छा पटवारी यहाँ पे सर्वे करने आया था क्या?
पटवारी सर्वे करने वो तो घर बैठे सर्वे कर ले जाते है वो कोई सर्वे फर्वे ना कर तो अपने खेतन पे जाता नहीं है और जो कोई लिखा देता है उसको दे देता है उसको पैसे दे देता है तो वो अपने भर देता है।
कौन है पटवारी यहाँ पे?
पटवारी है कुलदीप।
किसान हरि सिंह का कहना है कि मुआवजा राशि अभी तक नहीं मिली है, तो वहीं एक किसान जगदीश के बेटे ने कहा कि खाते में सिर्फ नौ हजार रुपए हैं। पटवारी ने कहा कि अंठावन हजार के जगह सिर्फ नौ हजार रुपए ही आए, यह प्रशासन की लापरवाही है।
दादा आपके नाम से सैंतालीस या सात सौ नब्बे रुपये ओलावृष्टि के मुआवजे के रूप में मंजूर हुए थे, क्या आपको मिले हैं क्या?
नहीं सर एक भी नहीं मिला है।
और एक भी पैसा नहीं आया आपके खाते में?
नहीं आया।
आपको अट्ठावन हज़ार रुपये स्वीकृत हुआ था ओलावृष्टि का, क्या आपको मिला है?
जी नहीं, हम मेरे खाते में ओनली नौ हज़ार रुपये आई है। और जे रही पासबुक प्रिंटिंग है पर की कितने वो हुए हम।
अच्छा। हाँ। अच्छा तो आपने शिकायत वगैरह कहीं की थी क्या?
शिकायत क्या करते, पटवारी ने बोला इतनी आई है ऊपर से।
अच्छा लेकिन आपको ये उसमें रिकॉर्ड के हिसाब से तो आपको अट्ठावन हज़ार रुपये मिले हैं।
अब हमें तो नौ हज़ार मिले मिले हैं, किताब देख लो आप कितने हैं वो तो।
इस मामले में एसडीएम शुभम वर्मा ने फोन पर चर्चा में मुआवजे की रिपोर्ट तहसीलदार से मांगी है। इसके साथ ही ग्रामीणों से अपील भी की है कि जिन्हें मुआवजा नहीं मिला है वे तहसील आकर या फोन से शिकायत दर्ज करवाएं।
भिंड जिले की गोहद विधानसभा में एक अजीब और गरीब मामला सामने आया है। यहाँ पे अन्नदाताओं के खातों में राशि स्वीकृत की गई थी जो मुआवजे की, वो पूरी तरीके से आहरण कर ली गई है। कुलदीप जाटव यहाँ के पटवारी महोदय हैं, उन्होंने अन्य अन्य खाते लगाकर राशि आहरण कर ली है। यहाँ पे जब ग्राम पंचायत झावलपुरा में जब हम गए तो वहाँ पे ग्रामीणों ने बताया कि हमारे सर्वे तो हुआ, लेकिन हमारे खातों में आज तक एक भी रुपया नहीं आया। ग्राउंड जीरो से मनीष ऋषिश्वर की रिपोर्ट।
Bureau report, MP news, Bhind.